दोस्तों, मेरी कुछ तीखी और मीठी दुनिया में आप सभी का स्वागत है। गर्मी के मौसम में आम और कैरी की बहार आ जाती है तो कच्चे आम से बनी ये खट्टी मीठी लौंजी ना, ये सबको पसंद आती है। तो हाँ दोस्तों, आपने ठीक पहचाना, मैं आज कच्चे आम की लौंजी की रेसिपी लेकर आई हूँ। कैरी की लौंजी बनाने के लिए कच्चे आम को अच्छी तरह से धो लीजिए, छिलका उतार करके उसके लंबे और मोटे टुकड़े कट कर लीजिए। अब हम एक पैन लेंगे, उसमें हम तेल डालेंगे, तेल डाल करके उसको गर्म कर लेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तो उसमें डालेंगे हम राई, जीरा, सौंफ, खड़ी धनिया और कलौंजी। सबको अच्छी तरह से भून लेंगे। उसके बाद डाल देंगे उसमें कटी हुई कैरी, उसको भी अच्छी तरह से चलाएँगे। अब डालेंगे उसमें थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ी सी हल्दी और उसमें एक कप पानी डाल देंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे और उसको ढक करके कम से कम दस मिनट पका लेंगे। अब दस मिनट के बाद जब ढक्कन उठाएँगे और चेक करेंगे कि कैरी गली है या नहीं। देखिए, कैरी हमारी अच्छी तरह से गल गई है। देखिए, बहुत ही अच्छी तरह से गल गई। अब इसमें हम डालेंगे डेढ़ से दो चम्मच चीनी डालेंगे। दो कैरी लिए थे मैंने, तो उसमें डेढ़ से दो चम्मच हम चीनी ऐड करेंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यदि आप चीनी अवॉइड करना चाहते हैं तो उसकी जगह आप गुड़ डाल सकते हैं। गुड़ से भी बहुत अच्छा स्वाद आता है। सब अच्छी तरह से सावधानी से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे जल जीरा पाउडर। यदि जल जीरा पाउडर नहीं है तो आप चाट मसाला डाल सकते हैं। तो लीजिए दोस्तों, तैयार हो गई हमारी कैरी की खट्टी मीठी लौंजी। इसे आप गरम-गरम भी खा सकते हैं या इसे आप फ्रीज में रखकर चटनी की तरह खा सकते हैं। दोस्तों, यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।